महारारा प्रताफ सिक्षापैसद गोरःपूर परिवार के वरिष्ट सदस्य डॉक्टर प्रदीब कुमार volunteer को हिंदुस्तानी अकादमी द्वरापतिस्चित गुरु गोरःखषनात सिहकर सम्मान दिया गया डॉक्टर प्रदीप कुमार राओ 1994 से अध्यापन के छेतर में हैं, वा उत्तर प्रदेश हिंदिस अंस्थान के कालेकारणी सदस्य दीन द्याल उपाद्य है, गोरक पूर्व श्विद्याले के महायोगी गोरक्षनास सोध पीर की अधिशासी समीती के सदस्य और गुरु गो प्रमुक सासक, गुप्तोत्तर योगीन भारत का राजनीतिक इतिहास, चंदर सेखर आजाद, महायोगी गुरु गोरक्षनात, गोरक्षनात, मंदी रेवं गोरकपूर का इतिहास, युगदिस्टा महंत दिग्विजयनात, योगी राजबाबा, गंभीरनात, राष्ट संत महंत अवैदनात सहित, उनकी कई पुस्तके प्रकासित हो चुकी है, विविन सोध पत्रिकाओं के में नात पंत और महायोगी गुरुक्षनात सहित, अन्य विश्यों पर उनके लेक प्रकासित होते रहते हैं, इस संबन्द में गुरुपूर न्यूस से टेलिफोन पर बात क प्रतिवी डॉक्षर प्रदीब कुमार राउनी बताया, इस पुरसकार से अविस्त में, यानि आगे आने वाली क्यों ही नात पंतर भुरक नाजी के संदर में, अध्यन करने में रूची लेगी, सोध करने में रूची लेगी, यह हमारा विश्वास है, हाँ, पुरसकार का उद्देश एही होता है, कि इस दिशा में सोधकारे और पढ़ने लिखने अध्यन अध्यापन करने वाले लोग प्रेरिफ हों, और अच्छा काम करें, तो वो उद्देश इसे कुरा होगा, पुरसकार का उद्देश तो ताएक यह है, कि 1998 के आज़ पास सोध करते समय, महराज गंज के चोग बजार से महायोगी गोरखनाथ की मूर्खियों और उसमुद्राएं प्राफ्ष होई थी, वहां से महायोगी गोरखनाथ के प्रती अध्यन करने की स्थान रखता है, और उस पर अध्यन अध्यापन किया जाहिए, ज़िद्ध की पाठक्रम में न होने के नाते कहीं ही, हम लोगों के ध्यान में तक तक बहुत कुछ नहीं था, कि वहल नाम सुनते थे, जब उनके संदर्व में पढ़ना लिखना शुरू किये, तब ध्यान में आया, कि महायोगी गोरफनात हिंदी साहिस्त के आदि कभी हैं, वो भुश्पूरी के आदि कभी हैं, संस्कृत में उनकी एक दर्जन पूस्त के थी, गोरफनात का दर्शन और योग दर्शन, तर्शन सास्र में महतपूर अस्थान रखता है, और यहां से फिर महायोगी गोरफनात के बारे में लगवग दो हजार पांस इस वी में हमने अपने अध्यन का मुक्त केंद्र बनाया हैं, उसके पस्चात हमारे कालेज में 2008 तक आके आते महायोगी गोरखनाथ सोद अध्यांत के मुद्र हमने शाकित किया और उसके माध्यम से फिर गोरखनाथ जी और नास्पंद पर हम लोगोंने काम सुरूप जिया है इस संदर्व में एक तो आकर के 2011 के आफ साथ मांत अवैदिनाथ अविनंदन ग्रंत के रूप में जब नास्पंद पर काम करने का उसर मिला तो तरहिए चार साल तक नास्पंद के जिविर आयाम में आये देश भर से उसके संदर्व में सामग्रिया ही पथा हुई और फिर राष्टिता के अनम्य साथक मांत अवैदिनाथ अविनंदन ग्रंत तीन खंडों में लगवगे 1200 केश का प्रकासित हुआ जिसके संपादक प्रुसर सदामन जी और मैं रहा उसके बार महाजी के ब्रहमलीन होने के बार ब्रहमलीन महंत अवैदिनाथ इसमित ग्रंत प्रकासन करने की योजिनाब बनी उसमें भी संपादक प्रुसर सदामन गुप्त जी और प्रदीप राव यानि मैं था ये सब अज्यन करते हुए हमारे वहां से एक हम लोगोंने साथा एक मासिक पत्रिका जो योग बानी निकलती रही है और रचनाथ मंदिर से उसमें मैं प्रबंत संपादक के रूप में मैंने काम करना शुरू कर लिया महा विद्धाले की एक बार्षिक पत्रिका विमर्ष निकलती है उसमें गुरस जी और नाथपंत पर एक लिये आजिकिल अनिवारता हर्थ पर सोदपत्र के रूप में आना शुरू हुआ इस बीचे दो किताबे हमारी ओर आएं नाथपंत का समाज दर्षम और नाथपंत हम लोगों के जो पांच विद्धार्षी ऐसे थे जिनकों हमने आगरा किया कि वो नाथपंत पर और महायोगी गोरस नाथ इनके विविदायामों पर विश्वित जाले हमें सोद करें इस समय तक जाते जाते महायोगी गोरस नाथपंत पर हम लोगों ने लगभग जो साई से अब तक उखलग रहे हैं पूश्य पीडि के लोगों के जैसे हलारी पुषाद दिवेदी जी का की पुस्तके हैं रांगी रागव की कितार की उन सब उत्ता संग्रह करना और संग्रह के बाद उस पर सोद कार्य करना प्रारम हुआ है लगबग इस समय में प्रिंग से चार पुस्त के प्रकापन में हैं ये दौर में हैं ये स्व्रकापित हो चुकी है और सोध के साथ पाठ्षक्रमों का हिस्टा बनाने का भी प्रेत्न हमलोंने स्प्रादम दिया है जिसके इंतरकत गोरतनाथ गोरतपुर विश्विद्याले मे गोरतपुर विश्विद्याले के प्राजिनित याज विभाग में तौन्सिक्रित विभाग में और दवसन साथ विभाग में गोरतपुर विश्विद्याले के प्राजिनित विभाग में गोरतपुर विश्विद्याले के प्राजिनित विभाग में गोरतपुर विश्व हैं जो एक यूग परिवर्टन का आवान करते हैं यानि वो नोने भारत की में जाती गवस्था के उंच नीच छुवा चिक को पहली बार उनोंने चुनोती दी मात्मा गुद्ध के बाद समाजिक परिवर्टन का आवियान चेरा फर्मक में वाय आजंबरों को तोड़ते हुए उन्होंने योग का प्रतिपादन किया इस प्रकार से गोरकनाच जी को हारत बर्ष के विश्वित्यालियों में पहाया जाना किसी नए यूग के लिए अपरिहार और अनिवार हिस्ता थ जो अब तक नहीं हुआ है अमें लगता है कि अब इस प्रकार के प्रेयत्यों से नाजपंत और गोरकनाच जी भारत के पास्ट्रमों में जुड़ेंगे नई प्रिविव उनसे परशित होगी और फिर सामाजिक और राजनेतिक आर्थिक और सांस्क्रतिक सुनोतियों को करने में नाजपंत और गोरकनाच जी का दर्दम एक मौत पूर्ष होई का लिवा सकता है लगजबग पचास बर्स से ले करके और पैटीस बर्स की उमर में मैंने कि पिशली प्यूरी नाजपंत पर जो काम की हो स्वांकर सुफाय काम की क्योंकि कोई प्रोफेशनल कोर्स न करने माले मेरी जानकारी में नहीं इस पूरे अधियान से अगली क्योंकि आ रही है उसे उस्ता बढ़ेगा और नाजपंत पर गुरकनाजी के छेतर में अधियन करने का नया मार्ग पूस्त होगा